आपका मेरे YouTube channel में स्वागत है। इंग्लिश लैंग्वेज का हमारे दैनिक जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान हो चुका है। जहाँ देखो इंग्लिश का ही बोलबाला है, चाहे वह समुद्र में है या आसमान में है या पृथ्वी पर है। और तो और हम कोई डिब्बा बंद पैकेट भी खरीदते हैं तो उस पर भी इंग्लिश में ही लिखा होता है, इंग्लिश में ही वार्निंग दी गई होती है इंग्लिश में ही, क्योंकि संसार एक तरह से ग्लोबल लैंग्वेज इंग्लिश हो चुकी है, इसलिए हमें भी इंग्लिश सीखनी चाहिए। हम अक्सर देखते हैं कि मोबाइल, कंप्यूटर या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स सब इंग्लिश में ही ऑपरेट किए जाते हैं और लैंग्वेज में भी ऑपरेट किए जाते हैं, लेकिन अधिकांश उसमें इंग्लिश लैंग्वेज का ही यूज किया जाता है। आज से मैं आपको Tense हिंदी में समझाऊंगा। अंग्रेजी सीखने के लिए Tense सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक है। अगर आप Tense को अच्छे से समझ गए तो आप इंग्लिश अच्छे से बोल, लिख और पढ़ सकोगे और डेली लाइफ में उसका उपयोग कर सकोगे। Tense सिखाने के लिए मैं मेमोरी चार्ट के साथ साथ एग्जाम्पल्स का भी प्रयोग करूंगा, जिससे आप Tense को बहुत ही आसानी से समझ सकेंगे। आज आप Tense और उसके प्रकार और उप प्रकार के बारे में जानेंगे। Tense Tense किसी वाक्य में क्रिया अर्थात वर्ब का वह रूप है जिसके माध्यम से यह पता चलता है कि वाक्य में किए कार्य का समय के साथ क्या संबंध है, मतलब क्या रिलेशन है। जैसे कार्य वर्तमान में हो रहा है या बीते समय में हुआ था या भविष्य में होने वाला है। हिंदी व्याकरण या हिंदी भाषा में काल तीन प्रकार के होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यकाल। ठीक इसी प्रकार अंग्रेजी भाषा या इंग्लिश लैंग्वेज में काल को Tense कहा जाता है और Tense तीन मतलब थ्री प्रकार के होते हैं। और वो कौन-कौन से होते हैं? फर्स्ट है प्रेजेंट Tense मतलब वर्तमान काल, सेकंड पास्ट Tense मतलब भूतकाल और थर्ड है फ्यूचर Tense मतलब भविष्य काल। और उपरोक्त तीनों Tense पुनः चार-चार भागों में बटे होते हैं। कौन-कौन से चार भाग होते हैं? हर एक के, जैसे प्रेजेंट Tense के चार भाग होंगे, ऐसे ही पास्ट Tense के चार भाग और फ्यूचर Tense के चार भाग। पहला जैसे प्रेजेंट का present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. Present tense की तरह पास्ट Tense के भी चार भाग होते हैं। कौन-कौन से? Past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense.
प्रेजेंट और पास्ट की तरह फ्यूचर Tense के भी चार पार्ट होते हैं। पहला है future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense.
आज हमने सीखे थे Tense के प्रकार और अगले वीडियो में हम सीखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट Tense. यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे द्वारा जैसे ही कोई वीडियो अपलोड किया जाएगा तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा।
Thanks for watching.